हेलो एवरिवन मैं आज आप सबको स्ट्रेट कूर्ती वीथ पॉप स्लीव कटिंग करना सिखाऊंगी तो सबसे पहले आपको एक स्ट्रेट लेंड रो करनी है उसके बाद में आपको आपकी लेंध है ना उसमें प्लस वन करके एक मार करना है तो मेरी 37 है तो मैं 38 पे एक मार क करूंगी उसके बाद वहां पर एक स्ट्रेट लाइन ड्रो करने है अब हमें शॉल्डर पर एक मार करना है तो मेरा शॉल्डर 15 है तो 15 डिवैट बैट 2 तो मेरा आ रहा है 7.5 तो 7.5 पे एक मार करूंगी आपका शॉल्डर कोई भी वो डिवैट 2 करके ही मार करना है उसके बाद 2.5 पे एक मार करना है वो भी सब के लिए फिक्स ही है उसके बाद शॉल्डर का मार किया हुआ और वहां से वान इच इतना डाउन जाना है तो 2.5 पे जो मार किया था वहां से वान इच डाउन गए वहां एक स्ट्रेट लाइन ड्रो करने है दोनों पर इंट को मिला के अब हमें आम होल का मार्किंग करना है तो हमारी चेस्ट 33 है तो डिवैट बै 6 प्लस 1 करके मार करना है तो मेरा 6.30 6.66 आ रहा है तो वहां पर में एक मार करके एक लाइन ड्रो करूंगी आप पच्वा रहा है वहां आप वो ड्रो करना उसके बाद हमें चेस्ट लाइन वाला मार करना है तो हमारी चेस्ट है 33 डिवैट बै 4 प्लस डिवैट बै 4 प्लस 1 करके एक मार करना है तो मार्च इंटरफाय तो वहां पर मार करना है उसके बाद हमें शोल्डर का सेंटर लेना है कि हमने सभी माप शोल्डर के सेंटर से लिया हुए तो वहां पर एक मार करके हमें सभी ड्रो करना है कि वेस्ट वाला मार्किंग मेंने 14 पे लिया था तो 14.5 पे एक मार करूंगी 0.5 जितना माइनस कर प्लस करके मार करना है क्योंकि हमारा शोल्डर जोइंट करते वक्त कृइंट बूइंट फाइव जितना मारं चला चाहेगा सिले में में मिलें इसके बाद मेरी वेस्ट है ट्वएंटी एट ट्वेंट ट्वेट बेग्वात कारके difference मेरा 7 आ रहना रहेत6 सेवन पे पार करोंगी उसके बाद मय मेरी हीप है वहा पे कलाइन डो करोंगे बाद में हीप का मार करना है वो मेरी हीप है तर्टी सिक्स तर्टी स्क्स डिवेड बैर Civic 4 करके में मर्ण करोंगे नायन पर मर्क हरा नो इसके बाद में एक प्रक्राइब करें नीचे का पॉइंट इसाइब करें नीचे भी आए टेन पे एक मार करना है तो यहां से नीचे का पॉइंट जोइन करते एक लाइन डेहन करने है अन्दर वाला पॉइंट अंदर की साइड और बाहर वाला पॉइंट बाहर की साइड कर दो कि अ कि अब उसके बाद हमें आम होल का शेप ड्रो करना है तो उसे इंटर पर एक मार करना है उसके बाद हमें एक स्ट्रेट लेंड ड्रो करनी है कि फ्रॉंट बेक दोनों को पॉइंट वेंटिफाइव अंदर और पॉइंट वेंटिफाइव बाहर जाना है यहां से हमें पॉइंट सेवंटिफाइव पेक मार करना है आज बेक वाला वन पेक मार करना है कि सब्सक्राइब को मिला के हमें एक राउंड शेप ड्रो करना है आए और झाउंज से कंपे वाला करना है ढ़ कि उसके बाद हमारा रेड़ी शोल्डर है थ्री तो उसमें प्लस वन करना है क्योंकि दोनों साइड हाफ इच जितना सिले में चला जाएगे तो प्लस वन करके ही मार करना है उसके बाद यहां से मापना है हमारा गेप कितना आ रहा है तो मेरा सबसे पहले तो गोले का मार करना है तो मेरा सिक्स से आगे का और थ्री है पीछे का और एक स्ट्रेट लेंड रो कर दूंगे मुझे भी नेक बनाना है तो मैं ऐसे ड्रो करोंगे और आपको राउंड बनाएं तो राउंड कोई पीछे बना सकते हो और पिछे का मुझे राउंड चाहिए तो मैं पीछे राउंड बनाओंगे शूल्डर पे हाँ पीच पे एक मार करके मैं बनाओंगे क्योंकि हमारा शूल्डर चुइंट करते वक्त हमारा एक शूल्डर क्रोस आ रहा है तो इसे ड्रो करने से नहीं आएगा कि उसके बाद हमें इसे कट कर देना है सबसे पिले तो में पीछे का कट करना है पीछे का निकाल के आगे का कट करेंगे कि अगे कि अगे